हेलो दोस्तो राधे राधे सभी को जैसी आराम मेरे ब्लॉग में स्वागत है दोस्तो आप सभी कैसे हो आयो बहुत अच्छे होंगे मैं भी बहुत अच्छी हों दोस्तो मेरे ब्लॉग में स्वागत है दोस्तो अभी मैं आपको बता रही हूँ कि एक बहन जो होती है वो अप लुटेगी शादी है तो भाद देने आईं है ये देखो तो ये मेरे सर्जी है जो सर पे डलिया रखके आती है उसमें माठे भरे हुए है उनकी डलिया को उतारते हैं उस पे सोरपे डालते हैं इधर नीचे जो चौक पूरते हैं उस मेन को पिर वहAS agora करते हैं तो इतने भी होती है, सब लोग आती है साथ में तो जो मेरी बुवा सास है वो आई है अपने बेटे का निवता देने, तो मैं अभी अपनी इसाशुमा के घर पे आई हूँ इधर पे तो मैं वो अंदर आई भाद का निवता देने आई है कि मेरे यहाँ भाद का ब्लॉग बनाया मैंने दूस्तों मैंने सुज़ा चलो आपको दिखाते हैं कि हमारे यहां कैसा होता है हमारे यहां पहले साधी होती है अगर पहले अपने बेटे की तो बहन जो होती है वो अपने माई के भात देने आएगी जिस परकार वो आई है ने होता भात करने होता द तो इस डलिया जो उतारी थी उसमें मेठे माठे वे कहलाती हैं जो मेयंदा के बने होते हैं वो बना के लाती है उसी को भरे रहती है उस डलिये में शोर पे डालने होते हैं भाई को फ Além फिर चाय बनाने के लिए रख दी ही आई उनके पैरचुए सभी को सभी को अंधर बठाला ये ग्रीन साड़ी बहने ये मेरी छोटी वाली बुआ है जो दिख रहेंगे आखो ये उनकी ननद है दोनों ये पानी दिया मैंने लोगों बीने के लिए उनकी दोनों ननदाई ये जो जिठानी है वाली साड़ी बहने पिर छुए क्यों कि गूआ सास के हां से आई है न ये लोग साभी तो मेरी यहां ऐसा हुता है दोस्तों आप लोग का लोग काakah है मैं आई अपनी केचिन में केचिन में मैं उन लोगों के लिए चाह नास्ताब लगाउंगे तो मैंने सुचा चलो मैं अपने यहां का जो एक बहन अपने भाई के आंग कार्ड देने आती है, भाई का निवता देने आती है, फिर भाई भाद लेके जाएगा, तो उसका ब्लोग बनाएगा, तो मैंने सुचा चलो, आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, मैंने गेस की फ्लेम को देज कर दिया है, उन लोगों के लिए मैं चारना रही हूँ, मैं अपनी ममी जी के हो रही थि, वहीं पर मलग किया है, मेरा घर अलग है, मैं अलग है दूसरे दो घर है मेरे नहां, तो मैं दूसरे उलुचा आउट पर रहती हुआ, पहले यहीं पर रह तो इदर मेरी चाय बन रही है और लोगों के लिए मुझे बहुत गरम बूल हुआ था तो मैंने अपने शाड़ी से पफड़ लिया इसको तो मैंने इन लोगों के लिए कड़ाई हो जब मज़ दिख रही मैंने असी गगा खौन रखा किसी को दिखी भी नहीं रहा था मेरी ब नास्ता लगा रही है विएक बिसकिट और त gwikes में मुझे पूँछ रही थी कितना नास्ता क्या लगाना है लोगों के लिए चये बनाई एक और बिसकिट नमगी विए का नास्ता खाना खाएंगे तो खाना मनाएंगे अभी पहले से बनाकी नहीं रखा पता नहीं वैसे व बुआ लोग के लिए खाना नहीं बनाएं, तो अभी मैं आप लोग को दिखा रही हूँ, कि मैं कैसे ब्लॉग बना रही हूँ, तो मैंने थोड़ा नमगी नाला, उसमें एक पैकेट विस्कुट का खोला, पाजी कहीं और काड देने चले गए थे, तो मैंने दुआ लोग को इधर मैं उन लोगों के लिए भी चाय लेके जाँ हूँ, गुआ लोगों के लिए तो बुला रही हूँ थी, जो मैं धोड़ा वहां को गई देखने, फिर कि अपनी केचिन में आई, और मैं लोगों के लिए चाय बना के अभी देती हूँ, तो इस पकार दोस्तों मैंने सो चाय चलो, आप लोगों को दिखाओं के मेरे यहां कैसे क्या होता है, एक बहन कैसे मतलब अपने भाई के यहां आती है, और ने उता देती है, और भाद लेने के लिए बोलती है, बताती हैं वो के हमारे यहां कैसा होता है, तो बहुत सारे लोग थी, प्राइवर, वासास की दोनंद सभी लोग थे तो लोग के लिए मैं इधर पर मेरी चाह पक चुके थी नास्ता भी लग चुका तो मैंने बालों किया फोल्ड क्यूंकि बाल गी ले थे खुली रखे हुए थे तर मैंने पने बाल फोल्ड करके कलेचर लगाया वह एक बहू की तरह रेडी हम मैं इस चाह को चानूंगी लोग के लिए फिर मैंने सचा चलो ये पॉलिधन की बज़े से आपको दिख नहीं रहा होगा तो मैंने वो अटाई तो मुझे करम लग रहा है बहुत जागा तो मैं संसी उठाई संसी से मैं चाह चानती हूं अपने लोग के लिए सभी को चाह तुम इस पता नहीं माता जी कैसा है चाह करता रहा है बहुत करम लग रहा था उस चाह भी सही उनी वन रही तो मैंने लोटे में चाह चानी नहीं सभी कपों में डाला अच्छे से फ्रूम लोग को चाह देंगी चाह बहुत कम बनी हुई थी तो मैं दुबारा मना दूनी जिसको कम पड़ जाएगी अभी इतना ही लेके जा रहे हैं तो मैंने तीन कप चार कप में जाए चाह के लिए जा रहे हैं तो मैं अस्ताव लोग के लिए है यह देखो तो मैंने थोड़े सी बिस्केट के लिए तो मैंने उन लोगों के लिए चाह रख दिये दोस्तों इधर मैंने उन लोगों से थोड़ा बातचीत की मैंने कहा चाहे पियो बुआ कितनी दारी के साथ ही है यह सब बात है सब मात यह मेरी साथ शुमा है यह लोगों के शाड़ी पहने हुए है यह बुआ की ननद है सामने जो बैटी हुई है हर्ष नहीं है यह भगल में जो है वो जिठानी है यह वाली और यहां भी उनकी तो मैं आपको इन सब से मिला दिए हैं दोस्तों这 सवाई जी आंगे रूम में बैठे हुए हैं तो ये लोग अपना कारड देने आए हैं आप लोगों के शायर किया दोस्तों करना कैसा लगा आप लोगों के यह ख़ा ही हमारे हां ऐसा ही होता है जैसे और यहां पर बहन जो भाद देने अपने भाई को अपने बेटे का काड़ देने जाती है तो उसे ससराल में अपनी ननत को जटाने को सारे लोगों को लेकर चलना होता है तो ऐसी मेरे यहां होता है, इधर भी लेने होता है, तो ऐसी पुआ लो हो, तो ऐसा ही चलन होता है, यह मेरी ग्रीन कलर की साड़ी, यही पुआ है, जो मेरे साथ खड़ी हुई है, नहीं की बेटी की साथ ही है, तो मैं नहीं की साथ एक वीडियो होना ही, यह उनकी जिठानी ह वो भी असरी ये बगल में ममी जी है ये दोनों घड़ी थी तो मैं इन लोगों का वीडियो बना रही थी दिख रहा होगा ये पड़ोज की चाची है वो भी आई थी तो ये बीच में आगे हैं तो मेरा थोड़ा वीडियो सही से नहीं बन पा रहा था मड़ में बनाती जा रही थी उन लोगों से बाते भी करती जा रही थी अब वो लोग उन्हें नास्ता चाए मैं सब कुछ कर लिया जाने की तैयारी हो रही है दोस्तों तो मैंने इन लोगों कोई पचास पचास रुपए से पैर सारे लोगों के सौसु रुप सौरी पचास पसाद बोलें सौसु रुपे से पैर चुए उनको तिलख लगाया उनको विदाई दी तो वो टलिया वापस लेके जा रही थी क्योंकि दूसरा भाई है पापा के सासु जी के तो वहां लेके जा रही है तो उस मैंसे उन्होंने पहर चुए सौसर रुपे से और उनको बिधाई की उन लोगों की मेरिया मौसम इतना खराब है बहुत जाना बारिस कैसा तो यह देखो उन लोगों को गाड़ी में मिठाया उनके पहर चुए उनको वाय बोलेंगे इस तरीके से होता है दोस्तों तो मैं आप उनके आने से ले हैं दोस्तों पूरा देखना बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों की यहां कैसा होता है कमेंट करके चरूर बताना कैसा लगा दोस्तों लाइक करें सेयर करें सपोर्ट करें दोस्तों तो इस तरह कैसे वो लोग सभी गाड़ी में बैठी मैंने सभी से आपको मिलवाया है यह यहां कैसा एक बहुँ का फ़र्ज निमाना बहुत मुस्किल है यार क्या क्या बन जाते हैं तो इधर मैंने उन लोगों के पैर चुने गई तो मेरा केम राहिल गया बुआ लोगों को तो मैं थोड़ा ठंक से सूट नहीं कर पाई दोस्तो इस पर फोकस मत करना आंगे देखते रहना बहुत अच्छा लगएगा भाई सीटे मेरी साथ सुनाएं साथ जी बोले अट जाओ मैं गेट लगा दू तो मैंने का ठीक है मैं हट गई ये बुआ बैठी स सामने मैंने उन से बाई बोला गाड़ी चली गई दूस्तों लोगों की बिदाई भी कर दी सभी की इदर वो चावल जो भाई